नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabren24x7. मैं सानिया जैन आपके साथ। राज्य सरकार के प्रशासन ने कड़े लॉकडाउन के निर्णय से इन्दौर को कोरोना संक्रमण का केंद्र बिंदु बनाया। कोरोना वायरस से मुकाबला ऐसे किया जा रहा है जैसे माफिया के खिलाफ जंग लड़ी जा रही हो। कोरोना ने रक्षात्मक मास्टर प्लान के बिना ही लड़ना व रोजाना जनता के साथ प्रयोग करना ये दर्शाता है कि शिवराज सरकार असहाय है। मध्य प्रदेश Congress कमेटी के प्रदेश सचिव राकेश सिंह यादव ने शिवराज सरकार पर आरोप लगाया, शिवराज सरकार लॉकडाउन की परिस्थिति समझने में असफल रही है।
नहीं ठीक है। राकेश जी बताओ, कोरोना में जो इंदौर शहर में पूरा लॉकडाउन किया हुआ है, क्या लगता है आपको इंदौर और पूरे मध्य प्रदेश में जो लॉकडाउन हुआ है उससे क्या फायदा हुआ, कैसा हुआ है, क्या कहेंगे आप Congress की ओर से?
नौकरशाहों ने इन्दौर की दुर्दशा कर दी है। उनके पहले सब कुछ सामान्य था, लेकिन असंवेदनशीलता ने बेड़ा गर्क कर दिया, जिसकी जिम्मेदार शिवराज सरकार है।
देखिए, मैंने बार बार इस बात को उठाया है और पिछले देखिए, मैंने बार बार इस बात को उठाया है और पिछले चार पाँच दिन में पुरजोर तरीके से उठाया है कि लॉकडाउन का जो सिस्टम है, लॉकडाउन क्या होता है, ये मध्य प्रदेश की सरकार समझ नहीं पा रही है। इन लोगों को अमेरिका का लॉकडाउन देखना चाहिए, उसको पढ़ना चाहिए और समझना चाहिए कि लॉकडाउन क्या होता है। लॉकडाउन की परिभाषा ये होती है कि शहर में अगर कोई संक्रमण फैल रहा है, संक्रमित व्यक्ति है, तो लॉकडाउन के दौरान उन व्यक्तियों को वहाँ से निकाल कर आइसोलेशन सेंटर पर ले जाया जाता है शहर से दूर, और उस समय तक फुल लॉकडाउन रहता है दो या तीन घंटे के लिए। और उसके बाद जितने भी सार्वजनिक उपक्रम हैं वो बंद रहते हैं, स्कूल कॉलेजेस बंद रहते हैं, भीड़ भरे इलाके बंद रहते हैं, लेकिन आवश्यक वस्तुओं की पूर्ति लगातार जारी रहती है। यहाँ का प्रशासन या राज्य सरकार ये समझती है कि लॉकडाउन मतलब घरों में लोगों को डंडे के सहारे बंद कर दो। ये लॉकडाउन नहीं होता है, पहली बात। लॉकडाउन में क्या होना था, सारी आवश्यक वस्तुओं की पूर्ति लगातार होना थी, क्षेत्र वाइज वो दुकानें खुली रहना थी, किसी भी तरह का ऐसा निर्णय नहीं होना था जिससे जनता पैनिक हो। जो भी संक्रमित व्यक्ति हैं वो स्वयं बाहर आ सकें अपने इलाज के लिए, उनको ये लगे कि सरकार और प्रशासन हमारे साथ है। लेकिन ये सब कुछ लॉकडाउन में नहीं हुआ और ये नहीं होने की वजह से आज ये परिस्थिति बन गई है कि जो संक्रमित व्यक्ति है वो सामने ही नहीं आना चाहता और संक्रमण बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इंदौर नंबर वन होने जा रहा है संक्रमण में और इसके लिए श्रेय शिवराज सरकार को जाता है, जो कि लॉकडाउन की परिभाषा अपने अधिकारियों को नहीं समझा पाए।
आपको क्या लगता है संक्रमण बढ़ने का
देखिए, आप जो संक्रमण काल शुरू हुआ, जिस दिन से लॉकडाउन हुआ, उसके बाद यहाँ जो प्रशासन ने सुबह सात से दो तक ढील दी थी, उस समय तक संक्रमण बहुत सीमित था और लोग भी बाहर निकल के आ रहे थे कि ये बीमार हैं, उनको अड़ोस पड़ोस के लोग हॉस्पिटल पहुंचा रहे थे। जैसे ही शिवराज सरकार ने व्यवस्थाएँ बदली और लॉकडाउन का अर्थ बदला और जो निर्णय तत्काल लिए गए, फुल टाइम लॉकडाउन, दूध बंद कर दो, लोगों को निकलना बंद कर दो, एरिया सील कर दो, घर घर से ढूंढो पेशेंट, ये हास्यास्पद निर्णय है।
इससे शहर का नुकसान हुआ है और इससे संक्रमण और तेज़ी से बढ़ा है और आने वाले दो तीन दिनों में आप आश्चर्य नहीं करें तो ये संक्रमण चार पाँच सौ से पार हो जाए।
लगातार खबरों के लिए बने रहिए Khabren24x7 के साथ।